हेलो दोस्तों तो स्वागत है हमारे चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके भी अगर टेलीग्राम में मैसेज सेंड नहीं हो रहे किसी को तो उसके पीछे का रीज़न क्या है और उसे कैसे ठीक करें, मैं इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप बहुत से न्यू कॉन्टैक्ट्स को टेलीग्राम में मैसेज करते हैं तो टेलीग्राम की कंपनी पीछे से आपकी मैसेज वो जो सेंड करने की होती है वो स्टॉप कर देती है, फोर्स स्टॉप कर देती है। तो इसे कैसे ठीक करें, देखिए मैंने मैसेज सेंड किया, यहाँ पे लिखा है sorry you can't only send message to mutual contact at the moment. तो मैं इसको मैसेज सेंड नहीं कर पा रहा हूँ, तो इसे मैं कैसे ठीक करूँगा मैं आपको इस वीडियो में बता दूँगा। सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना, मोर इन्फॉर्मेशन में आ जाना है। यहाँ पे फिर से मैसेज करो और मोर इन्फॉर्मेशन में जाके देखो कि आपको कब तक के लिए बैन कर दिया है टेलीग्राम ने। तो मुझे चार फरवरी तक दस बजे के लिए किया है। तो इसे मैं कैसे ठीक करूँगा, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको सबसे पहले बैक आ जाना है अपने मोबाइल फ़ोन में और उसके बाद आपको रिसर्च कर देना है प्ले स्टोर। यहाँ पे मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद मैं प्ले स्टोर पे गया। प्ले स्टोर पे मैंने रिसर्च कर दिया है टेलीग्राम। आपको चेक करना है कि आपका टेलीग्राम अपडेटेड है या नहीं। मेरा नहीं है तो ये प्रॉब्लम आ रही है। मैं आप अब अपडेट करूँगा और तो ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं हो रही तो आपको क्या करना है, आपको सेटिंग में जाना है, यहाँ पे रिसर्च कर देना है ऐप्स। ऐप्स पे रिसर्च करने के बाद आपको यहाँ पे रिसर्च करना है टेलीग्राम। जब आपका टेलीग्राम खुल जाएगा यहाँ पे तो उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैंने रिसर्च किया टेलीग्राम। टेलीग्राम पे सर्च करने के बाद आपको जाना है स्टोरेज पे। स्टोरेज पे आपको यहाँ पे क्लियर डाटा कर देना है। उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके ऑन करना है। पाँच मिनट बाद आपका टेलीग्राम की ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर और कोई दिक्कत आ रही है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, हम वो उस पर भी वीडियो लेके आ जाएंगे जल्दी से जल्दी।